Welcome back everyone, welcome to civil services study practice set number ये 254 है UPPSC के लिए। प्रैक्टिस कर रहे हैं इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर। देखिए कुछ सेलेक्टेड प्रश्नों की जो Current Affairs के प्रश्न हैं, ठीक है, उन्हीं की सीरीज़ चल रही है ये। तो मॉर्निंग में 31 क्वेश्चन हुए थे, उसके बाद हम 32 से लेकर जो है 50 तक देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर जो है वो 254 तक पहुँच सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। और इस सीरीज़ की आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या WhatsApp करके। तो पहला प्रश्न है, विश्व खाद्य पुरस्कार यानी वर्ल्ड फूड प्राइज़ 2022 से रिलेटेड तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। देखिए 5 मई 2022 को यह पुरस्कार जो है नासा की सीनियर रिसर्च वैज्ञानिक डॉक्टर सिंथिया रोसेंजवेग को प्रदान किए जाने की घोषणा की गई और इस पुरस्कार की शुरुआत 1986 में हुई थी और पहला विश्व खाद्य पुरस्कार वर्ष 1987 में भारत में हरित क्रांति के जनक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को प्रदान किया गया था भारत में। बिल्कुल ये करेक्ट है, तीसरा वाला स्टेटमेंट, दूसरा भी करेक्ट है और पहला वाला भी करेक्ट है। ठीक है, तो सारे के सारे करेक्ट हैं, डी है इसका आंसर। तो 5 मई 2022 को विश्व खाद्य पुरस्कार फाउंडेशन द्वारा अमेरिकी जलवायु विज्ञानी, कृषि विज्ञानी और नासा की सीनियर रिसर्च वैज्ञानिक डॉक्टर सिंथिया रोसेंजवेग को वर्ष 2022 के प्रतिष्ठित विश्व खाद्य पुरस्कार यानी वर्ल्ड फूड प्राइज़ 2022 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई। और यह एक प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है जिसे खाद्य और कृषि के लिए नोबेल पुरस्कार के रूप में जाना जाता है। इस पुरस्कार के तहत 2,50,000 अमेरिका डॉलर की राशि जो है या पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है। और इस पुरस्कार की शुरुआत हुई थी 1986 में विश्व हरित क्रांति के सूत्रधार एवं नोबेल शांति पुरस्कार विजेता डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग के द्वारा की गई थी वर्ष 1970 में। और भारत में सबसे पहले यह पुरस्कार मिला था डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को। क्वेश्चन नंबर 33 पर आ जाइए। मार्च 2022 में बॉलीवुड की किस अभिनेत्री को टाइम 100 इम्पैक्ट अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? इनका नाम है दीपिका पादुकोण। तो मार्च 2022 में यूएई दुबई में आयोजित एक समारोह में प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेत्री दीपिका पादुकोण को टाइम 100 इम्पैक्ट अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया। और उनको, उनको उनके जो एक फाउंडेशन है उनका, उसका नाम है लिव लव लाइफ फाउंडेशन। ठीक है, live love life foundation, live love लाफ फाउंडेशन, ठीक है, लिव लव लाफ फाउंडेशन है। इसके माध्यम से जो है मानसिक स्वास्थ्य संघर्षों और जागरूकता बढ़ाने में उनके काम के लिए इस अवार्ड्स की सूची में उनको शामिल किया गया और उन्हें ये अवार्ड्स दूसरी बार दिया गया है और उनके अलावा छः अन्य व्यक्तियों को भी इस अवार्ड से जो है सम्मानित किया गया है। देखिए, यह पुरस्कार उन व्यक्तियों को दिया जाता है जो किसी विशेष क्षेत्र में दुनिया को बढ़ाने के लिए उत्कृष्ट काम करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पर आ जाइए। तेईस मार्च 2022 को the Norwegian Academy of Science and Letters ने वर्ष 2022 हेतु प्रतिष्ठित एबल पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की। किसे की? किसको की है? Denis Purnell Sullivan, option number A. तो 23 मार्च 2022 को the Norwegian Academy of Science and Letters ने प्रतिष्ठित एबल पुरस्कार 2022 की घोषणा की और इस वर्ष यह पुरस्कार अमेरिकी गणितज्ञ अमेरिकी गणितज्ञ डेनिस परनेल सुलिवन को प्रदान किया जाएगा और उन्हें यह पुरस्कार टोपोलॉजी में उनके व्यापक योगदान के लिए जो है दिया गया, विशेष रूप से इसके बीजगणितीय, ज्यामितीय और गतिशील पहलुओं में। देखिए, जो टोपोलॉजी है वो गणित का व्यापक क्षेत्र है और इसे ज्यामिति के विस्तार के रूप में देखा जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पर आ जाइए। इक्कीस मार्च 2022 को नीति आयोग द्वारा पांचवा वीमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड 2021 प्रदान किया गया। आपको बताना है कि इस वर्ष कुल कितनी महिलाओं को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कितनी महिलाएं हैं कुल? कुल हैं इसमें पिछहत्तर महिलाएं। तो 21 मार्च 2021 को नीति आयोग द्वारा पांचवां वीमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड 2021 प्रदान किया गया और इस वर्ष आज़ादी के अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में कुल पिछहत्तर महिलाओं को जो है सम्मानित किया गया और भारत की स्वतंत्रता के पिछहत्तर वर्ष मनाने का महोत्सव, ठीक है, अमृत महोत्सव, और इसमें विभिन्न क्षेत्रों में अपनी पहचान बनाने वाली महिला उद्यमियों को जो है सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पर आ जाइए। तीन स्टेटमेंट वाला ये प्रश्न बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। प्रश्न है क्या, बाईस मार्च 2022 को स्टॉकहोम वाटर प्राइज 2022 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई और इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार करना है। आपको ज्ञात हो कि 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। तो देखिए, स्टॉकहोम वाटर प्राइज 2022 वर्ष 2022 का यह प्रतिष्ठित पुरस्कार विल्फ्रेड एच ब्रुटसेट को प्रदान किए जाने की घोषणा की गई और यह पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से प्रदान किया जा रहा है और अब तक चार भारतीय इस पुरस्कार से सम्मानित किए जा चुके हैं।
बिल्कुल ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। स्टॉकहोम वाटर प्राइज़ 2022 से रिलेटेड। तो उनतीस मार्च 2022 को स्टॉकहोम वाटर प्राइज़ 2022 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई और वर्ष 2022 का यह प्रतिष्ठित पुरस्कार बेल्जियम मूल के अमेरिकी प्रसिद्ध जल विज्ञानी प्रोफेसर विल्फ्रेड एच ब्रुट्सेट को प्रदान किया गया और उन्हें यह पुरस्कार पर्यावरणीय वाष्पीकरण यानी एनवायरमेंटल एवापोरेशन को मापने के लिए उनके उत्कृष्ट कार्य के लिए प्रदान किया गया और वह कॉर्नेल विश्वविद्यालय यूएसए में इंजीनियरिंग एमिरेट्स में जो है प्रोफेसर हैं और यह पुरस्कार जल के नोबेल पुरस्कार के रूप में जाना जाता है और अब तक यह पुरस्कार चार भारतीयों को, भारतीय व्यक्तियों को या भारतीय संस्थान को जो है प्रदान किया जा चुका है, जो इस प्रकार हैं। यह पुरस्कार जो है जल पुरस्कार, जल पुरुष के नाम से प्रसिद्ध राजेंद्र सिंह को दिया जा चुका है वर्ष 2009 में और वर्ष 2009 में ही यह पुरस्कार विंदेश्वर पाठक को दिया गया था और 2015 में यह पुरस्कार centre for science and environment को दिया जा चुका है और डॉक्टर माधव आत्म राम चिताले को उन्नीस सौ तिरानवे में यह पुरस्कार दिया जा चुका है। Atma Ram Chitale. Question number thirty seven पर आ जाइए। तेरह अप्रैल 2022 को किसी व्यक्तिगत श्रेणी में कुष्ठ रोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया? व्यक्तिगत श्रेणी की बात हो रही है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार 2021 कुष्ठ रोग के लिए किसको? डॉक्टर भूषण कुमार को। देखिए तेरह अप्रैल 2022 को उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने चंडीगढ़ के डॉक्टर भूषण कुमार, जिनको मिला व्यक्तिगत श्रेणी में, तथा सहयोग कुष्ठ यज्ञ ट्रस्ट गुजरात को मिला है संस्थागत श्रेणी में, याद रखिएगा। गुजरात को संस्थागत श्रेणी में, व्यक्तिगत श्रेणी में डॉक्टर भूषण कुमार को। कुष्ठ रोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया इन दोनों को। देखिए इन्हें यह पुरस्कार कुष्ठ रोग के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाने और पीड़ित लोगों की देखभाल के लिए जो है प्रदान किया गया और यह वार्षिक पुरस्कार गांधी मेमोरियल लेप्रोसी फाउंडेशन द्वारा स्थापित किया गया था और यह पुरस्कार उन व्यक्तियों और संगठनों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने कुष्ठ रोग और इससे जुड़े पूर्वाग्रहों में से लड़ने के लिए जो है अथक प्रयास किया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पर आ जाइए। दस अप्रैल 2022 को पहला लता दीनदयाल मंगेशकर पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? सॉरी, पहला लता दीनानाथ मंगेशकर, लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? ये फर्स्ट प्राइज है, ठीक है। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार ये भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। तो 10 अप्रैल 2022 में पहला दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार, पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार जो है भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रदान किया गया। और आपको ज्ञात हो कि भारत रत्न स्वर्गीय लता मंगेशकर की स्मृति में जो है उनके परिवार ने इस पुरस्कार को शुरू करने की घोषणा की है। और इन्हें भारत रत्न मिला कब था? प्रश्न इम्पोर्टेंट है, 2001 में। यह पुरस्कार ऐसे व्यक्ति को प्रदान किया जाता है, ऐसे किसी व्यक्ति को प्रदान किया जाता है जिन्होंने संपूर्ण जीवन देश और समाज की निस्वार्थ सेवा में समर्पित कर दिया हो। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पर आ जाइए। सोलह मार्च दो हज़ार बाईस को मिस वर्ल्ड दो हज़ार इक्कीस का खिताब किसने जीता? हरनाज कौर संधू? नहीं, ये तो मिस यूनिवर्स बनी है। कैरोलिना विलावास्का। तो 16 मार्च 2022 को मिस वर्ल्ड 2021 सौंदर्य प्रतियोगिता का सत्तरवां संस्करण जो है प्यूर्टो में आयोजित हुआ। इसमें विभिन्न देशों के प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया और प्रतियोगिता में पोलैंड की कैरोलिना विलावास्का ने वर्ष 2021 का मिस वर्ल्ड का खिताब जीता। और आपको ज्ञात हो कि वर्ष 2020 में यह खिताब भारतीय मूल की मिस जमैका टोनी एन सिंह ने जीता था। क्वेश्चन नंबर चालीस पर आ जाइए। तेरह मार्च दो हज़ार बाईस को पिछहत्तरवें बाफ्टा अवार्ड का वितरण किया गया। इससे संबंधित कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर बताने के में से कौन सा करेक्ट है। देखिए, पिछहत्तरवें बाफ्टा अवार्ड में the power of the dog को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला विल स्मिथ को और जोआना स्कैनलॉन को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री यानी बेस्ट एक्ट्रेस का पुरस्कार दिया गया है। बिल्कुल ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं पिछहत्तरवें बाफ्टा अवार्ड से रिलेटेड। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D one two three. Question number forty one पर आ जाइए। आठ मार्च दो हज़ार बाईस को किस राज्य सरकार ने सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की? किसने की? हरियाणा सरकार ने। तो हरियाणा का नाम याद रखिएगा सुषमा स्वराज पुरस्कार के लिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पर आ जाइए। अप्रैल 2022 में किसके द्वारा लिखित पुस्तक टॉम्ब ऑफ सैंड अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए अंतिम छः में चयनित होने वाली पहली हिंदी पुस्तक बनी? इनके द्वारा लिखी गई है, क्या नाम है इनका? Geetanjali Shree, option number A. तो अप्रैल 2022 में गीतांजलि श्री द्वारा लिखित पुस्तक टॉम्ब ऑफ सैंड अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए अंतिम छः में चयनित होने वाली हिंदी पुस्तक या उपन्यास बनी। ठीक है, टॉम्ब ऑफ सैंड किसने लिखी है? गीतांजलि श्री ने। और यह पुस्तक जो है मूल रूप से हिंदी में रेत समाधि के नाम से प्रकाशित हुई थी और इसका अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया है? डेजी रॉकवेल ने। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पर आ जाइए। अप्रैल 2022 को किसे वर्ष 2021 के इकतीसवें सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया?
Professor Ramdaras Mishra, option number C. तो 4 अप्रैल 2022 को हिंदी के वरिष्ठ कवि और लेखक प्रोफेसर रामदरस मिश्र को वर्ष 2021 के इकतीसवें सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया और उन्हें यह सम्मान उनके कविता संग्रह मैं तो यहाँ हूँ के लिए दिया जाएगा। और यह कविता संग्रह कब छपा था उनका, कब प्रकाशित हुआ था? 2015 में। और इससे पहले आपको याद हो कि तीसवां सरस्वती सम्मान 2020 प्रतिष्ठित मराठी लेखक शरण कुमार लिम्बाले को उनके उपन्यास सनातन के लिए दिया गया था। और यह जो पुरस्कार है वो कौन देता है? के के बिरला फाउंडेशन द्वारा सरस्वती सम्मान दिया जाता है। कब से इसकी स्थापना की गई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में। और यह सम्मान प्रतिवर्ष संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्णित किसी भी भारतीय भाषा में पिछले दस वर्ष में प्रकाशित भारतीय लेखकों की उत्कृष्ट साहित्यिक कृति को जो है प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार में क्या क्या दिया जाता है? पंद्रह लाख रुपए की धनराशि दी जाती है, प्रशस्ति पत्र मिलता है, प्रतीक चिन्ह मिलता है या स्मृति चिन्ह। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर पर आ जाइए। ये तीन तीन स्टेटमेंट वाला प्रश्न है। स्टेटमेंट है चौरानवे ऑस्कर अवार्ड से रिलेटेड, जिनकी घोषणा की गई थी सत्ताईस मार्च 2022 को। देखिए, इसमें फिल्म कोडा को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार विल स्मिथ को प्रदान किया गया, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जेसिका चेस्टन को प्रदान किया गया। क्या ये तीनों की तीनों बातें सत्य हैं? बिल्कुल, ये तीनों की तीनों बातें सत्य हैं। वन टू थ्री डी है इसका आंसर। तो सत्ताईस मार्च 2022 को चौरानवा वार्षिक अकादमी पुरस्कार यूएसए में, यूएसए के लॉन्ज, लॉस एंजलिस में डॉल्बी थिएटर में जो है प्रदान किया गया। और यह पुरस्कार ऑस्कर पुरस्कार से भी, के नाम से भी प्रसिद्ध है। ठीक है, अकादमी पुरस्कार या ऑस्कर पुरस्कार एक ही बात है। और पुरस्कार समारोह का वितरण देखें तो कुछ इस प्रकार है, जैसे कि सर्वश्रेष्ठ फिल्म देखें तो फिल्म कोडा है और इसका कोडे के, कोडा के डायरेक्टर हैं सियान हेडर। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता विल स्मिथ हैं और किस मूवी के लिए उनको मिला है बेस्ट अभिनेता का किंग रिचर्ड के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री हैं जेसिका चेस्टन और किस फिल्म के लिए मिला है उनको best actress the eyes of Tammy Faye, the eyes of Tammy Faye. Question number forty five पर आ जाइए। मार्च 2022 में भारत के किस निजी बैंक, किस निजी क्षेत्र के बैंक को I F R Asia award में Asian bank of the year award 2021 प्रदान किया गया? किसको मिला? Kotak Mahindra, Axis bank, ICICI bank या फिर एचडीएफसी बैंक? क्या है इसका आंसर? Axis bank. तो मार्च 2022 में भारत के निजी क्षेत्र के तीसरे सबसे बड़े बैंक एक्सिस बैंक को I F R Asia award में Asian bank of the year award 2021 प्रदान किया गया। और एक्सिस बैंक को यह पुरस्कार एशियाई निवेश बैंकिंग क्षेत्र में इसकी व्यापकता एवं विशेषता के लिए दिया गया है। और इसके साथ ही एक्सिस बैंक को इंडिया बॉन्ड हाउस अवार्ड भी प्रदान किया गया।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स पर आ जाइए। मार्च 2022 में मालदीव सरकार ने किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड 2022 में प्रतिष्ठित स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इनका नाम है सुरेश रैना। तो इस समारोह में पूर्व भारतीय क्रिकेटर सुरेश रैना को मालदीव स्पोर्ट्स अवार्ड 2022 में प्रतिष्ठित स्पोर्ट्स आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए, फोर्टी सेवन पर आ जाइए। सैंतालीसवां प्रश्न है। पंद्रह मार्च 2022 को प्रतिष्ठित प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? देई वेदो फ्रांसिस कैरे। ठीक है, देई वेदो फ्रांसिस कैरे, ऑप्शन नंबर ए। तो पंद्रह मार्च 2022 को बुर्किना फासो के आर्किटेक्ट देई वेदो फ्रांसिस कैरे को वर्ष 2022 का प्रतिष्ठित प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई और वह यह पुरस्कार पाने वाले पहले अफ्रीकी हैं। ठीक है, और यह आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है। इसे आर्किटेक्चर का नोबेल भी कहा जाता है। ठीक है, प्रित्जकर आर्किटेक्चर प्राइज़ को किसको इस बार? देई वेदो फ्रांसिस कैरे पहले अफ्रीकी हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट पर आ जाइए। जनवरी 2022 में किस टाइगर रिजर्व ने प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय टी एक्स टू पुरस्कार जीता है? जनवरी 2022 की बात हो रही है। ठीक है, इसका उत्तर है सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व। तो जनवरी 2022 में तमिलनाडु के इरोड जिले में इरोड जिले में स्थित है सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व, जिसने जीता प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय टी एक्स टू पुरस्कार। और इस टाइगर रिजर्व को जो है वर्ष 2010 में 10 के बाद से बाघों की संख्या, इस टाइगर रिजर्व को 2010 के बाद से बाघों की संख्या दोगुनी होकर 80 होने के बाद जो है यह पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, 80 हो गई है। और सत्यमंगलम वन्यजीव अभ्यारण्य को वर्ष 2013 में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था और यह टाइगर रिजर्व नीलगिरी और पूर्वी घाट परिदृश्य के बीच एक महत्वपूर्ण कड़ी है। सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व कहाँ पर मैच करने के पूछ ले तो तमिलनाडु में। नंबर 49 पर आ जाइए। दिसंबर 2021 में किसे विकासशील देशों के युवा गणितज्ञों का डीएसटी, आईसीटीपी, आईएमयू रामानुजन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? यानी सीधे सीधे याद रखिएगा, रामानुजन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किसे किया गया है? प्रोफेसर नीना गुप्ता को। तो दिसंबर 2021 में कोलकाता स्थित भारतीय सांख्यिकी संस्थान में गणित की प्रोफेसर नीना गुप्ता को विकासशील देशों के युवा युवा गणितज्ञों का जो है रामानुजन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया और वह यह पुरस्कार पाने वाली तीसरी महिला हैं और रामानुजन पुरस्कार पहली बार वर्ष 2005 में प्रदान किया गया था।
पचासवां प्रश्न, अंतिम प्रश्न है ये। अठारह दिसंबर 2021 को सार्वजनिक क्षेत्र के किस उपक्रम को गोल्डन पिकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? भेल SAIL GAIL HAIL Steel Authority of India Limited SAIL को। ठीक है, बी है इसका आंसर। तो 18 दिसंबर 2021 को सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम Steel Authority of India Limited यानी सेल को इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा इस्पात क्षेत्र में वर्ष 2021 के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन पिकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया और सेल लगातार तीन वर्षों से जो है इस पुरस्कार का विजेता रहा है। और सेल को यह पुरस्कार टिकाऊ और पर्यावरणीय दृष्टि से जिम्मेदार इस्पात बनाने हेतु इसके द्वारा किए गए प्रयासों के लिए जो है वो दिया गया है। तो थर्टी वन प्रश्न जो है मॉर्निंग में थे, उन्नीस ये हो गए, तो टोटल पचास प्रश्न हो गए करंट से रिलेटेड। ठीक है, महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है, इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।